नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना YouTube channel Dr.shandilya lectures में। यहाँ पे अभी मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ सामान्य हिंदी के 35 क्वेश्चंस, जो कि है आपके लिए कल के होने वाले एग्जाम बीएड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो आप लोग ध्यान लगा के देखेंगे, यहाँ पे मैंने क्वेश्चन बहुत मेहनत से सेट किया है, जो कि बहुत सारे अलग अलग सेट से मैंने इसमें चूज करके और आप लोगों के लिए यहाँ पे दिया है। तो देखिए यहाँ पे होता क्या है, आपके एग्जाम में आपके साथ आपके हिंदी के क्वेश्चन जो मिलेंगे उसकी संख्या रहेंगी 15। तो कमेंट बॉक्स में बहुत बार कमेंट मिला है कि हिंदी का डालिए क्वेश्चंस का सेट। तो यहाँ पे देखिए सेक्शन 2 में आपको मिलेंगे सामान्य हिंदी के सारे क्वेश्चन, जो कि स्टार्टिंग में यानी कि शुरू होंगे आपके 16 नंबर से, तो ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे मैंने 1 नंबर से ही शुरू किया है ताकि आप 35 क्वेश्चंस को सोल्व कर पाओ। और यदि आप चाहते हैं कि क्वेश्चंस को खुद सोल्व करने के लिए, तो आप वीडियो को पॉज करें, उसके बाद क्वेश्चन पे गौर करें और फिर आंसर देने की कोशिश करें। और एक बात, हाँ, आप लोग यदि एग्ज़ाम देंगे तो उससे पहले थोड़ा सा रिलैक्स हो जाएंगे और उसके बाद एग्ज़ाम देंगे। और एग्ज़ाम देते समय आप लोग क्वेश्चन पढ़ने में थोड़ा समय देंगे। देखिए यदि क्वेश्चन नहीं पढ़िएगा तो जल्दबाजी में हो सकता है कि आप गलत ऑप्शन टिक आउट कर दो। हालांकि निगेटिव मार्किंग के लिए ऑफिशियल रूप से कोई भी नोटिस नहीं आई है, निगेटिव मार्किंग नहीं होने का बहुत ज़्यादा चांस है। यदि हो भी जाता है तो इसीलिए आपको थोड़ा सा सतर्क जो है रहना है। कोई भी पेपर में नहीं दिया था, बस छपरा का न्यूज़पेपर का आर्टिकल में थोड़ा सा आया था। तो चलिए बिना समय गंवाए हम लोग शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से और देखते हैं सारे क्वेश्चंस के आंसर। साथ में मैं बताऊंगा सारे क्वेश्चंस के डिटेल भी। तो ये देखिए यहाँ पे पहला नंबर में आपका दिया हुआ क्वेश्चन नंबर 1 में, जिसके पास देने के लिए कुछ नहीं है उसे आप क्या कहेंगे? ए में है दुष्ट, बी में है गरीब, सी में है कंजूस और डी में है अकिंचन। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जिसका अर्थ होता है अकिंचन। अकिंचन का ही अर्थ होता है ऐसा व्यक्ति जिसके पास कुछ नहीं हो, और जिसके पास कुछ नहीं हो वो देगा क्या। क्वेश्चन नंबर 2, रविंद्र में कौन संधि है? आपको बताना है कि रविंद्र में कौन संधि। यहाँ पे थोड़ा सा इसका पैटर्न जो है उल्टा हो गया, ये ए ऊपर में होना चाहिए था, नीचे चला गया। क्वेश्चन सेट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी। तो इसका हो जाएगा ये दीर्घ संधि। देखिए यहाँ पे मैं कुछ पॉइंट आपको बता दूंगा। पॉइंट ये है कि संधि के जो होते हैं 3 भेद होते हैं। पहला होता है स्वर, स्वर के भी 5 भेद होते हैं, और दूसरा होता है व्यंजन संधि, और तीसरा होता है विसर्ग संधि। और संधि की यदि डिफिनीशन देखें तो इसका होता है दो निकटवर्ती वर्णों को परस्पर मिलने से जो परिवर्तन होता है, यानी कि नया शब्द का जो फॉर्मेशन होता है उसी को संधि कहते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सुधा का विपरीतार्थक शब्द होगा कौन सा? 4 ऑप्शन में आपको करेक्ट वाला चूज करना है। वीडियो को पॉज करके आप आंसर देने की कोशिश ज़रूर करें। तो इसका हो जाएगा सी, यानी कि गरल।
क्वेश्चन नंबर फोर, वह स्त्री जिसके पति ने दूसरी शादी कर ली हो उसे आप क्या कहेंगे? तो उसको अध्यूढ़ा कहते हैं। वैसा स्त्री जिसके रहते हुए उसके पति ने दूसरी शादी कर लो उसे अध्यूढ़ा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है दूध के दांत न टूटना, इस मुहावरा का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है अनुभवहीन रहना। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हर जगह में कौन सा समास है? यहाँ पे समास है, यहाँ पे ये समाप्त नहीं है, ये समास है। तो आपको बताना है हर जगह में कौन सा समास है। ये हो जाएगा अव्ययीभाव। आपको पता होना चाहिए कि अनेक शब्दों को संक्षिप्त करने वाला नया शब्द जो है वह समास होता है। और समास के जो टाइप्स की यदि बात करें तो ये सात प्रकार की होती है। क्वेश्चन नंबर सेवन, विदेशज शब्द का आपको चयन करना है। इसमें से चार शब्द यहाँ पे आपको दिए गए हैं ए बी सी डी करके, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो कि है अंतरिम। देखिए यहाँ पे मैं आपको शब्द के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। शब्द के होते हैं चार भेद। एक में तत्सम जिसका एग्जाम्पल मान लीजिए पिता, और सेकंड में तद्भव जिसका एग्जाम्पल मान लीजिए पुत्र, और तीसरा में देशज जिसका एग्जाम्पल मान लीजिए लावारिस, और लास्ट यानी कि फोर्थ में हो जाएगा विदेशज, यानी कि दूसरे देश का शब्द, मान लीजिए कि इंग्लिश हो, लैटिन हो, ग्रीक हो, उसे यदि हम लोग हिंदी में यूज करते हैं तो वैसा वर्ड को विदेशज शब्द कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर एट, जिसका कोई शत्रु नहीं है उसे क्या कहेंगे आप? तो जिसका कोई शत्रु नहीं है उसे आजात शत्रु कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, रोला के प्रत्येक चरण में कितनी भाषाएं होती है? तो रोला के प्रत्येक चरण में चौबीस भाषाएं होती है। विभत्स का स्थायी भाव क्या है? तो विभत्स का स्थायी भाव हो जाएगा जुगुत्सया। क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में से गुरु कौन है? तो निम्न में से गुरु आ को कहा गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, लघिमा का विपरीतार्थक शब्द कौन सा होगा? तो देखिए लघिमा का अर्थ हो जाता है नीच और गरिमा का अर्थ हो जाता है महत्ता, तो इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा option number A. Question number thirteen, sir पर कफन बांधना, इसका अर्थ क्या होगा? सुरक्षा करना, धमकाना, शरीर ढकना या मरने को तैयार रहना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर आपको देना है कमेंट करके, बहुत सा आसान ही क्वेश्चन है ये। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, आशा करता हूँ कि सही आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, आपको बताना है निम्न में से कौन शब्द समूहवाचक संज्ञा है?
समूहवाचक संज्ञा है, आपको बताना है। संज्ञा के बारे में आप अच्छे से पढ़े होंगे। तो ये हो जाएगा समिति, यानी कि option number B. Question number 15, कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है? ए में है पालक, बी में है घोड़ा, सी में है बाल दिवस और डी में है हवा महल। तो इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर बाल दिवस। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, जहां पे आपसे पूछा जा रहा है व्योम का समान अर्थक शब्द कौन सा होगा? तो व्योम और नभ दोनों का अर्थ होता है आकाश। क्वेश्चन नंबर 17, एक अनार सौ बीमार, इसका अर्थ क्या होगा? आपस में लड़ना या गलत विकल्प होना या स्वतंत्र बनना या फिर एक चीज़ को अनेक चाहने वाला। तो इसका हो जाएगा option number D. Question number 18, यद्यपि में कौन संधि है? तो संधि के बारे में मैंने बताया भी आपको, तो आपको यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन चूज करना है क्वेश्चन नंबर 18 का। तो यद्यपि में हो जाएगा यण संधि। क्वेश्चन नंबर 19 में थोड़ा सा ट्विस्ट किया गया है क्वेश्चन को। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है जो कमल उजला होता है उसे क्या कहते हैं? तो देखिए जो कमल उजला हो या फिर कमल का ही दूसरा जो सेम वर्ड होता है सिनोनिम्स, उसे पुंडरीक कहते हैं। तो इस बात को लेकर आप कंफ्यूजन में नहीं रहेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A. Question number 20, निम्न में से कौन शब्द स्त्रीलिंग है? तो इच्छा शब्द जो है वह स्त्रीलिंग है। क्वेश्चन नंबर 21 आपसे पूछा जा रहा है रसों की संख्या कितनी होती है? आपको बताना है रस की संख्या यहाँ पे कितनी होती है। तो रस का संख्या यदि देखें तो कुल 9 प्रकार की होती है और शाब्दिक अर्थ होता है रस का, यदि शाब्दिक अर्थ देखें तो इसका अर्थ होता है आनंद। काव्य में ये यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 22, दोहा के पहले चरण में कितनी मात्राएं होती है? आप लोगों ने ज़रूर कहीं ना कहीं दोहा जरूर पढ़ा होगा। तो दोहा के पहले चरण में 13 मात्राएं होती है। क्वेश्चन नंबर 23, दशानन में कौन सा समास है? मैंने आपको समास के बारे में बताया भी, तो आपको यहाँ पे बताना है दशानन में कौन सा समास है। आपका टाइम हो गया ओवर, तो यहाँ पे हो जाएगा बहुव्रीहि। क्वेश्चन नंबर 24, कौन शब्द तत्पुरुष का उदाहरण है? कामचोर शब्द जो है तत्पुरुष का उदाहरण है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति से होता है।
क्वेश्चन नंबर 26, जिसका कभी नाश नहीं होता उसे आप क्या कहेंगे? ए में है अमर, बी में है अनैतिक, सी में है चीर और डी में भी है चीर। तो देखिए दोनों चीर शब्द यहाँ पे अलग तरीके से लिखा गया है, दोनों की मात्राएं थोड़ी अलग है। तो नीचे वाला जो डी में देख रहे हैं चीर, इसका अर्थ होता है वस्त्र, और सी में जो चीर है उसका अर्थ होता है जिसका कभी नाश नहीं होना। क्वेश्चन नंबर 27, निम्न में से कौन मध्यम पुरुष है? आपको बताना है। मैं यहाँ पे आपको बता दूंगा कि मध्यम पुरुष वह होता है जिससे वक्ता बात कर रहा होता है, यानी कि जिससे आप बात करोगे वह व्यक्ति मध्यम पुरुष कहलाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A. Question number 28, अंगना का पर्यायवाची शब्द कौन सा होगा? ए में है सीमा, बी में है औरत, सी में है किनारा और डी में है चबूतरा। तो देखिए आंगन का अर्थ होता है जो आंगन आप लोग कहते हैं वो, लेकिन यहाँ पे अंगना लिखा हुआ है तो इसका अर्थ होता है औरत। जैसे कि आपने सुना होगा कि रानी लक्ष्मीबाई वीरांगना थी, यानी कि वीर औरत थी। क्वेश्चन नंबर 29, किसी शब्द के पूर्व भाग में जुड़कर बना नया शब्द क्या कहलाता है? तो वह उपसर्ग होता है। क्वेश्चन नंबर 30, छंद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो छंद का शाब्दिक अर्थ होता है ढंकना, और सुंदर बनाना का सब मतलब जो काम है वह होता है अलंकार का। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको कुछ बताऊंगा छंद के बारे में। देखिए छंद के दो अंग होते हैं, एक में होता है चरण और पाद और दूसरे में वर्ण और मात्रा। चरण को ही संस्कृत में यदि देखें तो पाद कहा गया है, और चरण के भी दो प्रकार होते हैं, जिसमें एक में होता है समचरण और दो में होता है विषम चरण। और वर्ण और मात्रा के भी दो होते हैं, जिसमें यदि वन में देखें तो लघु या ह्रस्व हो जाएगा और टू में देखें तो गुरु या दीर्घ हो जाएगा। या फिर लय को बताने के लिए छंद का यूज होता है। और छंद जो है वह चद धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है खुश करना। और हिंदी साहित्य के अनुसार अक्षर या अक्षरों की संख्या, मात्रा, गणना, यति, गति से संबंधित किसी विषय पर रचना को छंद कहा गया है। तो आशा करता हूँ कि छंद के बारे में आपको थोड़ा सा क्लियर कंसेप्ट मिल गया हो। क्वेश्चन नंबर 31, निम्न में से कौन शब्द बहुवचन पुल्लिंग है? तो इसका बी हो जाएगा होश। क्वेश्चन नंबर 32, दिया गया शब्द इसके कौन से ध्वनि के अंतर्गत आती है? तो आपको बताना है। तो यह संयुक्त वर्ण के अंतर्गत आती है, जैसे कि अक्षर। क्वेश्चन नंबर 33, चारपाई पर भाई साहब बैठे हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है?
इसमें संबंध कारक है। क्वेश्चन नंबर 34, अधीर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो अधीर का पर्यायवाची शब्द व्यग्र होगा या फिर अशांत। क्वेश्चन नंबर 35 और लास्ट क्वेश्चन, अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या है? तो अद्भुत रस का स्थायी भाव हो जाएगा विस्मय। आशा करता हूँ फ्रेंड्स कि आप सभी को वीडियो पसंद आया हो। हमारे इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारी तरफ से आप लोगों को बेस्ट ऑफ लक। अच्छे से एग्जाम दीजिए, पॉजिटिव माइंड के साथ, रिजल्ट ज़रूर पॉजिटिव आएगी। सिर्फ आप कट ऑफ के बारे में ना सोचें, और यदि फिर भी आप सोचते हैं तो 38 परसेंटाइल है। यदि आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएंगे, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। और एक रिक्वेस्ट है कि वहां पे आप रिडिकुलस मैसेज बिल्कुल ना भेजें, चैटिंग बिल्कुल ना करें, सिर्फ काम की मैसेज वहां पे शेयर करें। और अगले से आगे से सीरीज़ में मैं लेकर आऊँगा Railway के बहुत सारे आपको हेल्पफुल वाले जीके जीएस के बहुत सारे पोर्शन, साथ में आपको मिलेंगे कुछ क्लासेज भी जिसमें आप एक स्पेसिफिक टॉपिक या चैप्टर पढ़ पाओगे। तो इसीलिए जुड़े रहें हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में जो कि होगा स्टडी रिलेटेड। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, best of luck to you.
आशा करता हूँ कि आप सभी को हमारा वीडियो पसंद आया हो। हमारी इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को, ताकि नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे जल्दी।